नमस्कार, Bihari news में आपका स्वागत है। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बिहार में इलेक्ट्रिक चाजिंग स्टेशन को लेकर, क्योंकि बहुत सी ऐसी गाड़ियां हैं जो कि छोटी गाड़ियां, खास करके दो चक्के वाली गाड़ियां और चार चक्के वाली गाड़ियां जो कि अब जो है इलेक्ट्रिक हो चुकी है, बैटरी के माध्यम से चलती है, तो उसे भी जो है अब चार्जिंग स्टेशन की ज़रूरत है, उसे भी चार्ज करने की ज़रूरत है। इसको लेकर सरकार की तरफ से एक बड़ी पहल शुरू की गई है। आइए हम इस पूरे वीडियो में जानेंगे कि आखिर उसका क्या है प्रोसेस और हम आप जो है उसे कैसे लगवा सकते हैं। जिस तरह से पूरे देश में डीजल पेट्रोल के दाम में बढ़ोतरी हो रही है, उसे देखते हुए अब लोग जो है इलेक्ट्रिक वाहनों की तरफ रुख करने लगे हैं। ऐसे में गाड़ी बनाने वाली कंपनियां भी इलेक्ट्रिक वाहनों के निर्माण की ओर बढ़ गई है, उसकी शुरुआत कर दी है। बता दें कि देश के कई ऐसी कंपनियां हैं जिसके चार चक्का वाहन और दो चक्का वाहन बाजार में उपलब्ध है। ऐसे में इन वाहनों को चार्ज करने के बाद भी हम उसे चला सकते हैं। बता दें कि वर्तमान में जितनी भी पेट्रोल और डीजल युक्त गाड़ियां हैं उसे हम पेट्रोल पंप पर जाकर आसानी से पेट्रोल को डलवा सकते हैं। ऐसे में अब इलेक्ट्रिक वाहनों को भी चार्ज करने के लिए चार्जिंग पॉइंट बनवाया जा रहा है। बता दें कि सरकार का यह मानना है कि साल 2030 तक सभी गाड़ियों को इलेक्ट्रिक कर दिया जाएगा। बता दें कि सरकार की तरफ से जारी की गई इस पॉलिसी में ऐसे में अगर सारी गाड़ियां इलेक्ट्रिक होती है तो पावर स्टेशन की ज़रूरत होगी। इसी पावर स्टेशन को लेकर यह बताया जा रहा है कि आपको बता दें कि आप बड़े ही आसानी से इलेक्ट्रिक चाजिंग स्टेशन की शुरुआत कर सकते हैं, यानी कि इसे खोल सकते हैं। दरअसल आपके दिमाग में यह बात आ रहा होगा कि जिस तरह से पेट्रोल पंप खोलने का लाइसेंस किसी को भी आसानी से नहीं मिलता है, उसी तरह से चार्जिंग स्टेशन खोलने के लिए भी काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। आप बहुत ही आसानी से इलेक्ट्रिक चाजिंग स्टेशन को खोल सकते हैं। अमर उजाला की में छपी एक खबर की अगर हम माने तो चार्जिंग स्टेशन को खोलने के लिए सरकार की तरफ से अनुदान भी दिया जाता है। स्टेशन खोलने को लेकर यह भी बताया गया है कि आप किसी भी कॉमर्शियल या फिर व्यावसायिक या फिर निजी किसी भी ज़मीन पर आप इसे खोल सकते हैं या फिर नया बनवा सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले बिजली कनेक्शन लेना होगा, साथ ही साथ आपको एक ट्रांसफार्मर भी लगवाना होगा। इस पूरे स्टेशन के केबलिंग करवानी होगी। ऐसे में यह कहा गया है कि बिजली के कनेक्शन लेने और ट्रांसफार्मर लेने के लिए लगभग 7 लाख रुपये का खर्च हो सकता है। साथ ही साथ स्टेशन के इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि उसके बनावट पर करीब 3 लाख रुपये खर्च होने की बात कही जा रही है। इलेक्ट्रॉनिक चार्जिंग स्टेशन बनवाने में सबसे ज़्यादा खर्च होगा चार्जिंग टावर बनवाने में। आपको बता दें कि यह टावर दो तरह की होगी, एक तो होगी एसी और दूसरी होगी डीसी। बता दें कि डीसी चार्जर तेज़ी से चार्ज करने के लिए जाना जाता है, लेकिन इसको लगवाने में आपको 15 लाख रुपए तक का खर्च पड़ सकता है। साथ ही साथ यह भी बताया गया है कि एसी चार्जर के लिए भी करीब आपको 1 से 3 लाख रुपए का खर्च पड़ सकता है। यानी कि कुल मिलाकर देखें तो इसमें 30 से 40 लाख रुपए तक का खर्च पड़ने वाला है। इलेक्ट्रिक चार्जिंग को लेकर केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय की तरफ से चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए संशोधित दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। जारी इस दिशा निर्देश के अनुसार कोई भी व्यक्ति या फिर संस्था बिना किसी लाइसेंस के इसकी शुरुआत कर सकता है। यह सार्वजनिक चार्जिंग स्टेशन की शुरुआत कर सकता है। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि आपको गाइडलाइन का पालन करना होगा। कहा गया है कि यहाँ पर आपको नागरिक, बिजली और सुरक्षा की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए बुनियादी ढांचा तैयार करना होगा। अगर इस योजना के उद्देश्य को अगर हम देखें तो यह कहा गया है कि इलेक्ट्रिक वाहनों को तेज़ी से आगे बढ़ाना बताया गया है। साथ ही साथ यह भी कहा गया है कि इसमें ऊर्जा संरक्षण में काफ़ी मदद मिलेगी। साथ ही साथ पारिस्थितिकी तंत्र को भी बढ़ावा देखने को मिलेगा। ऐसे में यह उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में इलेक्ट्रिक वाहनों की संख्या में बढ़ोतरी होगी, जिससे कि पावर स्टेशनों की संख्या में बढ़ोतरी होगी, जिससे कि ऊर्जा संरक्षण किया जा सकेगा। साथ ही साथ लोगों को रोजगार भी मिलेगा। आप हमें कमेंट करके बताएं कि क्या देश में इलेक्ट्रिक वाहन सफल हो पाएगी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।